नमस्ते, मैं हूँ किशोर रजवानी और अब आज की ताजा खबर महाराष्ट में चुनाव नतीजों के एक महीने बाद आखिरकार शिरसेना प्रमुख उधव ठाकरे ने राज्यक के मुख्यमंत्री पद की शपत लिए इसके साथ ही महाराष्ट की राजनीती में एक नया आतिहास रचा गया क्योंकि अब तक किंग मेकर की भूमिका निभाने वाले ठाकरे परिवार खुद किंग बन गया और शिवसेना ध्यक्ष उधव ठाकरे ने महाराष्ट की कमान समाली मुंबई के एतिहासिक शिवाजी पार्क में जब उधव ठाकरे शपत लेने के लिए मंच पर पहुँचे तो उन्होंने सबसे पहले महालगी छत्रपती शिवाजी की प्रतिमा के आगे सिर जुका कर प्रणाम की जिसके बाद राज्यपाल भगत सिंग कोश्यारी ने उन्हें पद और गुपनी अता की शपत दिलाई उधव ठाकरे ने मराठी में शपत ली इस एतियासिक लमे का गवा बनने के लिए शिवाजी पार्क में तमाम नेताओं और वी आईपी लोगों के समेथ परीब सत्तर हजार लोग मौजूद थे जिनोंने पूरी गर्म जोशी के साथ राज्य के नए मुख्य मंतरी का स्वागत किया उधव ठाकरे को भी जनता के प्यार का एसास था यही विज़रेही की शपत लेने के बाद उन्होंने बाल ठाकरे के अंदाज में अपने दोनों हाथ हवा में उठाकर सामने खड़ी जनता का अभिवादन किया इसके बाद उन्होंने घुट्टों के बल मंच पर बैठ कर महा मुझूद लोगों को सिर जुका कर प्रणाम किया इसके बाद मंच पर मुझूद राज ठाकरे और दूसरे बड़े नेता खुद उधव के पास पहुँचे और उन्हें मुख्यमंत्री बनने पर बढ़ाई थी महाराष्ट के मुख्यमंत्री पद की शबत लेकर उधव ठाकरे ने अपने पिता और शिवसेना के संस्थापक वाल ठाकरे का सपना साकार कर दिया और महाराष्ट की सियासत में ऐसे पहले नेता बन गए जो बिना कोई चुनाव लड़े मुख्यमंत्री बन गए है ऐसे में उन्हें छे महीने के अंदर विधान सभा या फिर विधान परुष्ट के सदस्से की रूप में चुनकर आना हो गए उधव ठाकरे सन 2000 से पहले तक राजनीती से पूरी तरह दूर थे और शिवसेना के मुखपत्र सामना का काम देखा करते थे लेकिन बाल ठाकरे की सेहत खराब होने के बाद वो राजनीती में सक्री हुए और 2002 में उने पहली सफलता तब मिली जब उनके नितृत्व में शिवसेना ने बीमसी चुनाव में बड़ी जीत हासिल की इसके बाद भी उद्धव ठाकरे अपने पिता की तर्ज पर ही सियासत करते रहे और ना तो चुनाव मैदान में उतरे और ना ही सरकार में कभी कोई पद लिया लेकिन इस बार के विधानसवा चुनाव में पहली बार उन्होंने अपने बेटे आदित्य ठाकरे को चुनाव मैदान में उतारा और एक महीना पहले चुनाव के नतीजे आने के बाद बदले सियासी समय करण में उन्होंने खुद मुक्य मंत्री बनने का पैसला की उद्धव ठागरे के शपत लेने के बाद उनकी कैबिनेट के चे मंत्रियों को भी पद और गोपनी अता की शपत दिलाएगा शिवसेना कॉंग्रेस और न्सीपी के कोटे से दो-दो मंत्रियों ने शपत ली और सबसे पहले शिवसेना के एकनात चिंदे और फिर सुभाष देशाई ने मंत्री पत की शपत ली जिसके बाद एंसीपी कोटे से विधायक दल के नेता जैंत पाटेल और चगन भुजबल को शपत दिल भाइगे और फिर कॉंग्रेस के कोटे से बालसाफ तौराट को शपत दिलैगी तौराफ महाराष्ट विधान सभाके सबसे वरिष्ट नेताओं में एक हैं पत्ति का आशिरवाद लिया। इस दोरान उनके साथ उनकी पत्नी रश्मी ठाकरे और उनके दोनों बेटे भी मौजूद रहे। ठाकरे परिवार के लावा शिवसेना के कुछ बड़े नेता भी सिद्धिविना एक मंदिर पहुंचे। मंदिर में पहुंचने के बाद उधव ठाकरे ने पूरे परिवार के साथ वहां पूजा की। इसके बाद उन्होंने आरती में भी हिस्सा लिया और भगवान का आशिरवाद लेने के बाद वो परिवार के साथ मंदिर से बाहर आ गए। महराष्ट में पहली बार ठाकरे परिवार से कोई मुख्यमंत्री बना महराष्ट में नई सरकार के शपत ग्रण के मौके पर मुंबई के शिवाजी पार्क में कई बड़े नेता और दिगगा जस्तिया मौजूद रही यहां तक की पूर्व सीम देवेंद्र फंडवीस की भी उत्थव ढगरे के शपत ग्रण समारों में शामिल हुए शिवसेना नेता और महराष्ट के पूर्व सीम मनहर जोशी भी मौजूद रहे तो बड़े भाई को मुख्यमंत्री बनने की बधाई देने के लिए एमेनेस प्रमुख राज ठाकरे भी पहुंचे नई सरकार में शिवसेना के साथ एंसीपी और कॉंग्रेस भी साज़दार है इसलिए एंसीपी और कॉंग्रेस के भी तमाम बड़े नेता इस समारों में शामिल हुए कॉंग्रेस की तरफ से गांधी परिवार का कोई सदस्य भले ही शपत ग्रहन का हिस्ता ना बना हो लेकिन एहमत पटेल और मलिक आरजुन खड़के के अलावा महराष्ट कॉंग्रेस के तमाम बड़े नेता मंच पर नज़र आए NCP की तरफ से खुद शरत पवार तो पहुँचे ही उनके अलावा अजीत पवार सबेत पार्टी के कई बड़े नेता वहां मौझूद है उधव ठाकरे के शबत ग्रण समारों में Reliance Industries Limited की चेर्मेन मुकेश अमबानी, उनकी पत्नी नीता अमबानी और बेटे अनन्त अमबानी भी पहुँचे और महराष्ट के नए मुक्यमंत्री को बढ़ाई दी इससे पहले उधव ठाकरे ने जैसे ही शिवाजी पार्क में मुक्यमंत्री पत की शबत ली वैसे ही वहां मौझूद शिवसेना के समत्वकों ने आतिश बाजी शुरू कर दी और शिवाजी पार्क का आस्मान रंग बिरंगी रोशनी से चमक उठ पहली बार ठाकरे परिवार के किसी शक्स के सीम की कुरसी पर बैठने के पल को यादगार बनाने की पूरी तैयारी की गई शिवाजी पार्क में ही एक तरफ शपत ग्रहन समहरों चल रहा था और दूसर और एक इतियाज रही तरफ शपत ले रहे ते तो किस तरीके तो लोगों के भीड उधा पुरे परिवाद उधा पर बार्थन के लोग यहाँ पर मौजूद है देश के कई हिस्सों में शिवसेना के कारेकरताओं ने उधव ठाकरे के सीम बनने का जश्न मना या जब्मू में भी ऐसी ही जगों में थे जहां शिवसेना के कारेकरता सडकों पर उतराए और काफी देर तक आतिशवाजी करते रहे शिवसेना के कारेकरताओं के लिए ये मौकाद दिवाली से कम नहीं था कारिकर्ताओं के हाथों में फुलजणिया और सडकों पर पटाखों की लड़ियां जलती रहे धोल लगाडों का भी इंतिजाम किया गया जिसकी थाप पर कारिकर्ता सडकों पर जूमते रहे इस दोरान लोगों ने एक दूसरे को मिठाईयां खिला कर बधाई भी राजसान के जोदपूर में एक हिस्ट्री शीटर की लाथी से पीट कर हत्या कर दी गई बताया गया कि उसका इलाके के ही दूसरे बदमाश से किसी बात पर विवाद चल रहा था जिसकी बजह से उसने सड़क की किनारे खड़े हिस्ट्री शीटर पर लाथी से हमला कर दिया इस घटना का एक CCTV वीडियो भी सामने आया जिसमें एक आदमी सड़क की किनारे खड़ा दिखा तब ही एक दूसरा आदमी महा पहुंचा अचानक उसके से पर लाथी मार दी हमला होती ही वो आदमी नीचे गिर गया लेकिन हमलावर ने उसे नहीं छोड़ा उस पर लगतार बार करता रहा इस बीच वहां से कई लोग आते जाते दिखे लेकिन किसी ने भी उसे रोकने की हिम्मत नहीं की काफी देर तक लाथियां बरसाने की बाद हमलावर वहां से परार हो गया उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी इलाकों में हुई भारी बर्फबारी ने वहां लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी सबसे ज़्यादा बुरा हाल उत्तराखंड के चमोली जिले करा जहां देर राज से सुभह तक बर्फबारी होती रही जिससे तापमान में काफी गिरावट दर्च की गई बर्फ से वहां की सडकें ढख गई और पेड़ भी पूरी तरा बर्फ से लद गए मौसम ने करवट ली तो तापमान भी तेजी से गिर गया धंड से बचने के लिए कुछ लोग बीच सडक पर आग जलाकर खुद को गर्म रखने की कोशिश करते भी नजर आए उत्तरा खंड के चारों धाम में भी काफी बर्फबारी हुई बर्फ से पूरी केदार घाटी ढख गई वहाँ दो-तीन फीट तक गिरी बर्फ के बीच कुछ लोग चलते हुए भी नजर आए वहीं बद्रिनाद मंदिर समयत उसके पास की पहाडियां भी बर्फ की चादर से ढग गई इसके अलाबा उत्तरकाशी के पहाड़ी इलाकों में भी मौसम की पहली बर्फबारी ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी वहाँ गंगोतरी के पास हरशल से आगे जाने वाली सड़क पूरी तरह बंद हो गई रुक रुक कर हो रही बर्फबारी से तापमान में भी काफी गिरावट दर्च की गई अलाब की इलाके के लोगों ने सीजन की पहली बर्फबारी को सेव की पैदावार के लिए अच्छा बताया उत्तरकाशी की यमनोतरी घाटी में भी कुछ ऐसा ही हाल रहा वहां के कई गावों में तीन से चार फीट तक बर्फ गिरी एक गावों के तो सभी मकानों की छट पूरी तरह बर्फ में दबी नज़र आई वहीं टिहरी जिले के धनोल्टी में हलकी बर्फबारी से कारोबारियों के चेहरे खिल गए और उन्होंने उम्मीजताई की ज्यादा बर्फबारी होने के बाद वहां पहुंचने वाले सेलानियों की तादाद भी बढ़े गे उत्तराखंड की तरह बर्फबारी ने हिमाचल के लोगों की मुसीबत भी बढ़ा दी क्योंकि हिमाचल के पहाड़ी लाकों में भी खूब बर्फ गरी और कुछ जगों पर तो तापमान शूनने से भी नीचे चला गया कि नौर में तो इतनी बर्फ गरी कि उसने सब कुछ ढग लिया न तो मकानों की छटे नजर आई और नहीं सडके दिखी रोतांग के पास के इलाकों में तो हालात और बुरे हो गए वहाँ कोकसर में सब कुछ बर्फ की सफेद चादर में छिप गया बारी बर्फ बारी की वज़े से बिजली और पानी की सप्लाई पर सबसे ज़्यादा असर पड़ा रुक रुक कर गिर रही बर्फ की वज़े से लोग अपने घरों में कैद होने को मजबूर हो गए दूर दरास के कुछ इलाकों में तीन से चार फीट तक बर्फ गिरी और उनका संपर्क बाकी इलाकों से तूट गया हाना कि निचले इलाकों में रहने वाले लोगों ने मौसम के बदले मिजाज पर खुशी जटाई मौसम विभाग ने आने वाले कुछ दिनों में पहारी इलाकों में और पर्फ बारी कानुमान जटाया है जब्युकष्मीर का राज़पाल वहते हुए अपने बैयानों से हमेशा सुरख्यों बटोरने वाले सत्यपाल मलिक एक बद फिर सुरख्यों में है गोवा के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने इंटरनाशनल फिल्म फेस्टिवल के समय तंज कस्ते हुए कहा कि वैसे तो लोग सेना के जवानों को लेकर लंबे चौड़े भाशुर देते हैं लेकिन हकीकत यह है कि सेना के जवानों के लिए एक पैसे की चैरटी नहीं करते हैं इतना ही नहीं सत्यपाल मलिक ने कहा कि आज भी जब किसी शहीद का पार्थिव शरीद घर आता है तो संसकार में हजारों लोग पहुंशते हैं लेकिन कुछ दिन बाद उसकी पत्नी और बच लिए जिनके पास चोधे-शोधे मंदिल में एक मंदिल में कुटे रहते हैं लेकिन एक पैसा भी चैरिटी नहीं करते हुंच के हिराक नजफ में बेरोज़गारी और भृष्टाचार के खिलाफ प्रदशन कर रहे लोगों ने एरान के कौनस्लिट को आग़ के हवाले कर द और नजफ में इरान के कॉंसलेट पर हमला कर दिया प्रदर्शनकारियों ने कॉंसलेट के में गेट समेट कई जगों पर आग लगा दी कॉंसलेट के भीतरी हिस्से से भी आग की लपटे निकलती दिखी कुछ प्रदर्शनकारी कॉंसलेट की बाहरी दिवारों पर चड़ गया और नारेबाजी करने लगे। पंजाब में अकाली दल के वरिष नेता और पूर्व मंत्री बिक्रम सिंग मजीठिया ने आरोप लगाये कि जेल में बन गैंग्स्टर जगू भगवानपुरिया की मां कॉंग्रस पार्टी से चुड़ी है और पंचायत की मेंबर हैं जिसकी वजह से जगू को जेल में ही मिल रही है मजीठिया ने गैंग्स्टर जगू भगवानपुरिया के फेस्बुक एकाउंट भी दिखाए जिसके जरीए धमकी दी गई एकना ही नहीं फेस्बुक पर जेल में जनम दिन मनाने की तस्वीरों को लेकर भी बिक्रम सिंग मजीठिया ने पंजाब की अमरंदर स पोज की तिया मैंनू धरक देनी शुरू करती जो बात कर रहा है और आपको भी मालम है कि जिलों में जो मैंने सुधार किये जो मैंने रिफॉर्म्स किये तो वहां पर का इनका विक्रम जीठिय का जो कारोबारता बंद हो गया है और जो इसने का कि जगू अग्वानपुरि मेरा आदमी है मैंने विद फोटोग्रैप्स वह आपको दिखा दिये हैं जो जगू के आदमी हैं उनकी फोटो इनके साथ है विक्रम जीठिया और अकारी दल के साथ इसके पीए के साथ अब तो इसके आगे कुछ रही नहीं गया दिल्ली में तीनों नगर निगमों ने केजरीवाल सरकार के खलाफ जम कर हंगामा किया वैसे तो ये प्रदर्शन नगर निगमों को फंड जारी नहीं करने के मुद्दे पर किया गया लेकिन इसके पीछे विधान सभा चुनाव को बड़ी वज़ा माना जा रहा है दिल्ली दिल्ली नगर निगम ने आरोप लगाया कि सरकार ने उसके 2000 करोड रुपए से ज्यादा रोके हुए हैं तो उत्तरी दिल्ली नगर निगम ने बताया कि उसके 3600 करोड रुपए उसे आज तक नहीं मिले इसके अलावा पूर्वी दिल्ली नगर निगम ने भी सरकार से उसक जिल्ली के सबसे भीड़ भाड़ वाले आईटी ओ चौराहे पर धरना भी दिया और सरकार पर नगर निगमों को कमजोर करने का आरोप लगाया इस प्रदर्शन पर मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल की भी सफाई सामने आई आम आदमी पार्टी की दलील है कि जब चार साल से नगर निगमों का फंड रोका जा रहा था तो यह मुद्दा चुनाव से ठीक पहले ही क्यों उठाया गया यानि पार्टी इस मुद्दे को सीधे-सीधे राजनीति से प्रेरित बता रही है नातुराम गोटसे को लेकर विबादत बयान देने पर इंदोर में कॉंग्रस के कारेकरताओं ने भूपाल से बीजपी सांसत साथवी प्रग्या के खिलाफ देशग्रों का मामला दर्च करने के लिए श्रकायत दी है साथवी के इस बयान को लोगसभा की कारिवाई से निकाल दिया गया लेकिन कॉंग्रस ने इसे बड़ा मुद्धा बना लिया है थाना प्रभारी बीदी त्रिपार्टी ने ठाकुर के खिलाफ कॉंग्रस कारेकरताओं की शिकायत मिलने की पुष्टी की है और साथी कहा कि जाच के बाद ही पुलिस आगे कोई कदम उठाएगी फिल्हाल साथवी प्रग्या के खिलाफ कोई मामला दर्च नहीं किया गया है अजो ये मद्धिपरिश कांग्रस कमेटी के जो अब सभी आप देख रहे करने लोग जो आए हुए तो इन दोर में प्रग्या के खिलाफ शिकायत की गई है देशद्रों का केस दर्च करने की मांग की गई है साद्वी प्रग्या ने विवादित बयान दिया था संसत की पठर पर और उसको लेकत के उनका विरोध भी हो रहा है